सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? गाइस CLAT यूजी 2023, ओए होए, इंडिया का सबसे बेहतरीन एग्जाम लगता है मुझे ये। लॉ अपने आप में एक बहुत बड़ा रुतबा रखता है, लेकिन इस CLAT के एग्जाम में एक सबसे माइनर चीज जो सबसे मेजर प्रॉब्लम लेके आती है वो है इंग्लिश। कई बार हम क्या सोचते हैं, हम लगता है यार इंग्लिश बहुत आसान है यार, ये तो ग्रामर नाउन प्रोनाउन हम करते आ रहे हैं। तो बाल को CLAT का जो आपका इंग्लिश का पेपर है वो काफी डिफरेंट होता है आपके इंग्लिश लैंग्वेज से, बहुत बारीक पॉइंट होती है इसमें। तो आज इस चैनल के माध्यम से, this is my first video, तो आज इस चैनल के माध्यम से मैं आप लोगों को बताने वाला हूं वो बेहतरीन टिप्स एंड ट्रिक्स जिसको आपने अगर कर लिया तो आपकी CLAT यूजी में इंग्लिश हमेशा हमेशा के लिए टेंशन फ्री रख दोगे आप। जो भी मैं बताने वाला हूं ये बहुत ही बेहतरीन तरीके से बताने वाला हूं, तो आप लोग जो है बिल्कुल कमर बांध ले, मतलब पेटी बांध लेना, जो भी बांधना है बांध लीजिए और स्टार्ट कर दीजिए भैया मेरे साथ वो बेहतरीन टिप्स एंड ट्रिक्स जो आपके इंग्लिश लैंग्वेज को बहुत ही बेहतरीन कर सकता है अपकमिंग CLAT के एग्जाम में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं बता दूं, मेरा नाम, मेरा नाम Rahul Dwivedi है, ठीक है। मैं आप लोगों को बेसिकली इंग्लिश पढ़ाने वाला हूं अभी अपकमिंग कुछ वीडियोस में। अब देखो यार, मेरा मानना यह है कि अगर मुझे कन्याकुमारी जाना है, सुनना बहुत ध्यान से, कन्याकुमारी इंडिया के बिल्कुल कौन, कोना है बिल्कुल, तो अगर मुझे कन्याकुमारी जाना है ना तो मैं जम्मू कश्मीर से घूमते हुए भी चला जाऊंगा, हाँ या ना, चला जाऊंगा ना, क्योंकि मुझे डायरेक्शन पता है। उसी तरीके से अगर आपको CLAT का एग्जाम क्रैक करना है तो आप लोगों को डायरेक्शन पता होनी चाहिए। डायरेक्शन क्या है? डायरेक्शन है learn your syllabus by heart. By heart का मतलब क्या है कि भैया एट एनी कॉस्ट बिल्कुल दिल से, बिल्कुल जहन में बैठा लो अपने syllabus को। क्या होता है ना कि हमें syllabus ही नहीं पता होता। अब जब हमें syllabus ही नहीं पता तो हमें नहीं पता कहां से पढ़ना है, क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है। हमें लगता है बहुत यथा सागर है। नहीं, अगर आप syllabus को पढ़ लोगे, syllabus को याद कर लोगे तो आपको समझ में आएगा कि क्या आपके काम का है, क्या आपके काम का नहीं है। जिंदगी में कामयाब होने का ना एक तरीका यह भी होता है कि जिंदगी में क्या करना है वो इंपॉर्टेंट नहीं है, जिंदगी में क्या छोड़ना है वो इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप syllabus लर्न कर लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि आपको क्या नहीं याद करना, क्या आपके लिए नहीं बना। तो सबसे पहले क्या करें आप भैया, इस इस इस, इस syllabus के काम को दिल से याद कर ले, पहला काम। अब सर syllabus थोड़ा सा बता देते तो बाल को आपकी प्रॉब्लम को मैंने सॉल्यूशन यहाँ पे ला चुका हूं। क्या मैं आपको बताने वाला हूं syllabus. तो syllabus में सबसे पहले आपके पास आने वाला रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, शॉर्ट कॉल, उसके बाद फिगर स्पीच, मतलब जिंदगी में जितने भी पोएटिक डिवाइस होते हैं, जितने भी फिगर स्पीच हैं, वो सब आपको पढ़ने हैं। इसके अलावा आर्टिकल्स, ओए होए, आर्टिकल ए एंड द बहुत सिंपल है, कर लोगे आप लोग। एक्टिव एंड पैसिव वॉइस बहुत सिंपल है, आपने करा होगा जिंदगी में, ये भी कर लोगे आप लोग। नहीं करोगे तो हम तो बैठे हैं तो करा ही देंगे यार। इसके अलावा आप जो है वर्ब फॉर्मेशंस, ये थोड़ा सा हार्ड होते हैं, ठीक है। सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, ये भी थोड़ा सा हल्का सा हार्ड होता है, ये करना है हमें। उसके बाद वोकैबुलरी, ओ हो हो, ये तो एक ऐसा समुद्र है जहां डूबते जाओ डूबते जाओ डूबते जाओ, किनारा नहीं है वोकैबुलरी। लेकिन हम कोशिश करेंगे कि हम प्रॉपर वोकैब को जो है समराइज कर दें, वोकैबुलरी आपको करना है। इसके अलावा आओ भैया टेंसेस, बचपन से करते आ रहे हो लेकिन CLAT के एग्जाम में बिल्कुल चेंज हो जाने वाला है ये, तो टेंसेस करेंगे हम लोग, ठीक है। syllabus से आपका आज और नेक्स्ट नीचे और भी syllabus से बाल को खत्म नहीं हुआ, ठीक है। प्रीपोजिशन, स्पॉटिंग ग्रामेटिकल एरर, ये भैया ग्रामर एरर तो ऑब्वियस बात है, अपने आप में सब कुछ बता दिया इसने, ग्रामर एरर फाइंड करो। तो भैया प्रीपोजिशन, ग्रामर एरर, ये सब करना है हमें। इसके अलावा वर्ब यूजेस, कहां कहां वर्ब यूज होते हैं, कहां यूज नहीं होते, सब देखना है हमें। First form, second form, third form कब कहां लगेगी। इसके अलावा मोडाल्स, ओए होए, मोडाल्स अपने आप में ये भी एक बहुत वास्ट और बहुत इजी दोनों है ये, ठीक है। आ जाओ, चेंज हो जाओ जी। तो भैया ये तो था आपका syllabus, इसको आपको रटना है। syllabus देखो, अभी आपने पहले आपको लगा सर याद तो हो गया क्या रटना है, इसके अंदर जाओ एक बार, इन syllabus के अंदर जाओ, आपको समझेगा कि अच्छा क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना। syllabus के अंदर जाना बहुत जरूरी है। इसके अलावा नेक्स्ट पेज पे आ जाओ भैया। अब एक दूसरी चीज, कुछ ऐसी चीजें जो मैं आपको बताने वाला हूं कि आप कैसे अपनी इंग्लिश के preparation को बहुत अच्छा कर सकते हो, बहुत बेहतरीन कर सकते हो। आइए देखते हैं कुछ टिप्स। आजा भैया आजा। अच्छा अभी और भी कुछ बच गया क्या? अच्छा हाँ हाँ, ये वो है भाई साहब, ये तो अपने आप में भैया महान है। क्या? क्योंकि ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो आपको करने ही करने हैं, जैसे sentence correction, fill in the blanks, sentence rearrangement, idioms and phrases, ये भी हैं जो आपको करने हैं भैया, ये भी syllabus का पार्ट है। और भी है कंप्रीहेंशन बेस्ड क्वेश्चन है तो आप कर लोगे आप। स्पेलिंग चेक भी आपके कोर्स का हिस्सा है, इसको भी आपको करना पड़ेगा। इन द सेंस syllabus और बढ़ता जा रहा है भाई, और बढ़ता जा रहा है, और बढ़ता जा रहा है। आओ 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 आओ। अब वही सेम चीज, कुछ टिप्स दे देता हूं आपको भैया किस तरीके से हम इंग्लिश के एग्जाम को अच्छा लेके जा सकते हैं। आइए जी, क्या टिप्स है? preparation भाई सबसे पहले तीन टिप्स देता हूं जो आपको सबसे पहले करना है preparation में। देखते हैं क्या क्या। सबसे पहले तो वही था लर्न syllabus बाय हार्ट। दूसरा भैया आप ना रीडिंग की हैबिट बनाओ। क्या होता है ना कि हम लोग इंग्लिश की रीडिंग हैबिट भूल जाते हैं। हैबिट से एक फायदा होगा, एक तो आपको नए वोकैब्स मिलेंगे, आपको स्पेलिंग सही मिलेगी और आपका इंग्लिश आपके टच में रहेगा, ठीक है। दूसरा कि भैया chalk out the preparation plan. क्या है ना कि आप एक preparation बनाओ, प्लान बनाओ, ये नहीं कि आप वोकैब करो तो वोकैब ही करते जा रहे हो, इडियम फ्रेजेस करते हो इडियम फ्रेजेस करते जा रहे हो, स्पेलिंग करते हो स्पेलिंग करते जा रहे हो, नहीं, एक प्रॉपर प्लान बनाओ कि आपको डेली बेसिस पे हर एक चीज को टच करना है, कम से कम दो तीन चीजें टच करनी करनी पड़ेंगी। तो प्लान बनाओ कि क्या क्या करना है, आज क्या करना है, आज क्या करना है, आज क्या करना है। उसके बाद चैप्टर वाइज जो है आप प्रॉपर सेक्शन वाइज उसकी स्ट्रेटेजी बनाओ। तो दोनों चीजें, प्लान भी बनाओ, स्ट्रेटेजी बनाओ कि भैया कैसे करना है। अगर मैंने ले लिया, मान लेते हैं इडियम फ्रेजेस, तो कैसे करना है, किस वीडियो को देखना है, किस मटेरियल से पढ़ना है, वो सब आपका क्लियर होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा सर ग्रामर में बहुत ज्यादा दिक्कत होती है, तो ग्रा, ग्रामर के लिए सुनिएगा क्या करना है आपको। आपने एक बेसिक ग्रामर की बुक खरीदे, जो भी आपको, मैं कोई यहाँ पे रेफर नहीं करने वाला, ठीक है, कोई प्रमोशन वीडियो नहीं है। आपको जो अच्छा लगता है वो आप एक ग्रामर की किताब खरीदे, इसके अलावा क्या है ना कि आप जो है ना, हम लोग हिंदी में सोच के इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं। अगर आपको सही रियलिटी में अपनी ग्रामर को अच्छा करना है तो आप इंग्लिश में सोचना स्टार्ट करें, इंग्लिश में बात करना स्टार्ट करें और उन गलतियों को ढूंढे जो आप कर रहे हैं, ठीक है। तो थिंक इन इंग्लिश। इसके अलावा भैया आप जो pattern चल रहा है आपके पेपर का, क्या है ना कि नाउन अलग चीज है और CLAT का एग्जाम में नाउन अलग चीज है। तो जो पेपर चल रहा है उसके अनुसार जो है आप ईच सेक्शन को देखें ग्रामर के, ग्रामर पढ़ना और CLAT के पेपर में ग्रामर को क्रैक करना, ये दोनों अलग-अलग बातें मैं दोबारा बता दूं। आप लोग सोचते होंगे ग्रामर तो आती है पर वो ग्रामर अलग है, ये ग्रामर अलग है, तो उसको देखना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के लिए आपकी वोकैब अच्छी होनी चाहिए, वोकैब अच्छी होने के लिए आपको पढ़ना बहुत जरूरी है, तो आप पढ़ना ना छोड़े, वही सेम चीज, गुड वोकैब्स करें, वोकैबुलरी को अच्छा करें, ठीक है। आप जो है ना, जो भी आपका वो बनता जा रहा है, सो आपने कोई रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पढ़ा, जब आप पढ़ रहे हो ना उसको, तो उसके आप दिमाग में एक डायग्राम बना लो कि अच्छा अब ये हो रहा है, अच्छा अब ये हो रहा है, अच्छा इसके ये कॉज, अच्छा इसके ये इंपॉर्टेंस है, अच्छा महात्मा गांधी यहाँ गए थे, अच्छा महात्मा गांधी ने ये किया, अच्छा इस किताब में ये इंपॉर्टेंस है, अच्छा ये फीचर्स है। तो जो भी पढ़ रहे हो आप उसका एक माइंड में डायग्राम बनाओ, उसको जो है एक, एक ड्रॉ करो कि अच्छा ये लाइन चलती जा रही है, उसका एक कॉलम बनाते चले जाओ। इसके अलावा भैया उसका टोन देखो कि यार ये जो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन है इसका थीम क्या होगा, इसका टोन क्या होगा, ये मुझसे कहना क्या चाह रहा है, इसकी बात क्या है, तो वो टोन देखिए आप। इसके बाद आप ये देखिए कि आप कितना समय ले रहे हो पैसेज को सॉल्व करने में, क्योंकि CLAT के एग्जाम में जो नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ के जो पैसेज होते हैं ना वो प्रॉपर आधे पौने घंटे मिलते हैं, लेकिन यहाँ पे एमसीक्यूज है भाई, यहाँ पे आपको इतना समय नहीं मिलेगा आपके प्रॉपर रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को वो करने के लिए, क्रैक करने के लिए। तो आपको क्या करना है, आपको टाइम देखना है, टाइम मैनेजमेंट के साथ खेलना है कि आप कैसे कम समय में अच्छा पढ़ के, देखो क्या है ना कि अगर आप पूरा पढ़ रहे हो ना, अगर आपने पूरा पैसेज पढ़ लिया तो आप बेकार हो। तो क्या बात कर रहे हो? हाँ हाँ, आपने अगर पूरा पैसेज पढ़ लिया तो आप बेकार हो, लेकिन आपने बिना पढ़े, बिना पूरा पैसेज पढ़े क्रैक कर लिया तो आप महान हो। तो क्रैक कैसे करोगे? जब आप नए नए पैसेज पढ़ते जाओगे, आप देखोगे कहना क्या चाह रहा है, आपने उसकी थीम ढूंढ ली, आपने उसका प्लॉट ढूंढ लिया, आपने उसकी मेन मेन बात ढूंढ ली, आपने क्वेश्चन से आंसर मिला लिया, तो यहाँ पे आप जीत जाओगे, क्योंकि समय बहुत ज्यादा वेस्ट नहीं करना है हमें रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में। इसके अलावा नेक्स्ट, ओहो वोकैबुलरी के लिए सर क्या करें कुछ बता दो। तो वोकैबुलरी की सिंपल सी बात है भैया, जितने ज्यादा क्विज हो सकते हो उतने ज्यादा क्विज दो। सर क्विज कहाँ से दे? तो हमारे Unacademy ऐप पे भी क्विज चलते हैं, ठीक है, क्विज कंपटीशन अभी मैं बताने वाला हूँ उसके बाद, ठीक है। जितने ज्यादा हो सकते हैं उतने ज्यादा क्विज दो, चाहे कहीं भी किसी भी प्लेटफॉर्म पे देना हो, ऑनलाइन देना हो, घर पे देना हो, मम्मी पास दिलवाना हो, मेंटी करना हो, कुछ भी करना हो, वोकैबुलरी करने का सबसे अच्छा तरीका होता है कि जितनी ज्यादा हो सके, जितने ज्यादा हो सके उतने ज्यादा क्विज दो। इसके अलावा जो भी जॉट डाउन राइट डाउन, जितना भी अच्छा पॉइंट लगे वोकैब में, जो कोई नया वर्ड मिले उसको तुरंत लिखो। जैसे मान लो एक नया वर्ड मिला आपको, ठीक है, आप एबिडिकेट, अब एबिडिकेट आपके सामने एक नया वर्ड आया, अब आपको लगा यार एबिडिकेट मतलब क्या होता है, आपने पढ़ा कैसे, एबिडिकेट का मतलब होता है अपनी गद्दी को छोड़ देना। अब आपके सामने नया वर्ड मिला तो आप तुरंत लिख दो, ये नहीं कि मुझे तो याद हो गया अब क्या लिखना है, तुरंत लिखो उस चीज को। नेक्स्ट, आप जो है बहुत ज्यादा वेस्ट मत करें मल्टीपल बुक्स पढ़ने से। भैया 20 दिन में वोकैब कंप्लीट इस किताब को पढ़ लें, भैया ऐसा मत करना, एक किताब लो, एक किताब से वोकैब कंप्लीट करो। क्या होता है ना कि हर किताब में वोकैब के अलग-अलग तरीके होते हैं, अलग-अलग स्ट्रेटेजी होती है, तो हमें लगता है यार इससे कर लेते हैं, इससे कर लेते हैं, एक ही किताब से पढ़ो।
ठीक है, वो वोकैब आपकी पूरे पे कंप्लीट कर देगा। और दूसरी चीज, वोकैब एक दिन का कहानी नहीं है भैया, जितना करो उतना कम, जितना करो उतना कम, तो जितनी प्रैक्टिस करते जाओगे उतनी आपकी वोकैब अच्छी होती चली जाएगी, ठीक है जी। इसके अलावा भैया मैं वही सेम चीज बोलूंगा लास्ट में कि CLAT के जितने ज्यादा हो सके उतने ज्यादा मॉक पेपर सॉल्व करें, जितने इवन हम मैं आपको मॉक पेपर, पेपर सॉल्व, इन सबकी प्रैक्टिस चीजें बताऊंगा कहां से करना है, लेकिन मैं ये बोलूंगा कि भैया जितने ज्यादा हो सके उतने ज्यादा मॉक पेपर पेपर सॉल्व करें, ये आपका भला कर देगा। अब कुछ मेन बातें कि सर कहां से करें, कैसे करें। तो देखिए हम जो है Unacademy 25% का फ्लैट ऑफर लेके आया है, जितने भी लोग लॉ की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, जितने भी लोग CLAT क्लियर करना चाहते हैं। देखो हमारे थीम ही वही है, लेट्स क्रैक इट CLAT, तो हम आपके CLAT को बिल्कुल बढ़िया करने वाले हैं, ठीक है। सर प्राइस बहुत महंगा होगा तो नहीं भैया, बहुत बहुत इकोनॉमिकल प्राइस है, मतलब इस प्राइस में आप मोमोज खा लेते हो पूरे महीने में, ठीक है जी। इकोनॉमिकल प्राइस क्या है भैया आपका, आप जो है देखो 9 महीने 6 महीने आपकी प्रिपरेशन पे डिपेंड करता है, आप 9 महीने का कोर्स लेते हो, 6 महीने का कोर्स लेते हो, प्लस में आपको जो है ओरिजिनल प्राइस ऑलमोस्ट 50,000 का है, लेकिन अगर आप मेरा लगाते हो कोड ये 24 अभी 25% का डिस्काउंट चल रहा है बाल को, तो आपको ये ऑलमोस्ट 36,000 का पड़ जाएगा, ठीक है। और आपको जो है 12,000 बच रहे हैं, एक में 13,000 बच रहे हैं, तो बाल को आप ही ले सकते हो। और मेरा मानना ये है कि आप ले लो अगर आप CLAT करना चाहते हो तो, क्योंकि अभी नहीं तो कभी नहीं, ठीक है। लेकिन सर ये डिस्काउंट कब मिलेगा, तो डिस्काउंट तभी मिलेगा जब आप कोड लगाओगे। और कोड कौन सा लगाओगे, जब आप कोड लगाओगे R D one double zero, R D hundred, सौ में सौ, आर डी सौ। तो जब आपका कोड का ऑप्शन आए तो आप वहां पे लगाना आर डी सौ, आपको 25% का फ्लैट डिस्काउंट मिलेगा मेरे कहने पे, ठीक है जी। इसके अलावा आप यू कैन स्कैन दिस, क्या चल रहा है भैया, Unacademy स्कॉलरशिप टेस्ट। भैया स्कॉलरशिप टेस्ट भैया यहाँ पे जो है बहुत कुछ टेस्ट के साथ मैं बता जितना मर्जी हो सके उतना ज्यादा टेस्ट दे लो, टेस्ट के साथ साथ जो है आपको बहुत कुछ सीखने और जीतने का मौका मिलेगा। सेम कहानी है, ये 23 और 24 तारीख को हो रहा है, ठीक है, सो 23 तारीख को हो रहा है, ये 2 बजे। इनरोल नाउ, इस पर क्लिक करें और कोड कौन सा लगाएं, कोड R D one double zero, यहाँ भी आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है जी। तो ये करिएगा, बिल्कुल स्कॉलरशिप टेस्ट है, ठीक है। और आपको जो है इसमें बहुत सारी चीजें जो है आपको मिलने वाली हैं, चाहे वो, आ, मटेरियल गिफ्ट, गिफ्ट्स हो, गुड्स हो, चाहे कुछ भी हो, चाहे स्कॉलरशिप्स हो, बहुत कुछ मिलने वाला है। तो भैया इस टेस्ट को ले सकते हो, जितने ज्यादा टेस्ट दोगे उतना फायदा है, ठीक है। यू कैन स्कैन नाउ, और कोड कौन सा लगाना है, आर डी वन डबल जीरो। इसके अलावा भैया आपके साथ जो है अभी आपको लगता है कि यार सर मैं समझ चुका हूँ बहुत तरीके से, मुझे अब स्टार्ट करा दो, तो भैया आपका रोड टू CLAT 2024, 2024 का बिल्कुल CLAT के एग्जाम्स के लिए हम लोग बहुत ही बेहतरीन टीचर्स लेके आए हैं। तो जाओ एनरोल करो, डिस्काउंट सेम कहानी है भैया, 25% डिस्काउंट मिलेगा। कोड कौन सा लगाना है, कोड लगाना है 100 में 100, आर डी सौ, वन डबल जीरो आप लगाओ और आपको जो है बहुत ही बेहतरीन तरीके से, आ, टीचर्स क्लास पढ़ाने वाले हैं। तो भैया जाओ करो यार जितना कर सकते हो, ठीक है। और ये हमारे कुछ मॉक टेस्ट के डेट्स हैं जहां पे आप मॉक टेस्ट दे सकते हो, देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। फ्री मॉक टेस्ट कब कब है, कब कब है, सबको ले लो, ठीक है। स्क्रीनशॉट वाल को, ये मॉक टेस्ट आपका बहुत जरूरी है। और इसको एनरोल करने के लिए वही सेम चीज आर डी वन डबल जीरो, मैं यहाँ पे ब्लैक लिख देता हूँ, सेम चीज है वही R D one double zero लगाना है आपको डिस्काउंट के लिए, आर डी वन डबल जीरो, ठीक है बाल को। तो जाओ यार, ये इसका स्क्रीनशॉट लो, टेस्ट दो, ये टेस्ट आपको बताएगा कितने पानी में हो आप, ये बहुत जरूरी है टेस्ट। टाइमिंग ऑलमोस्ट दो, सबकी 2 बजे ही है टेस्ट टाइमिंग, ठीक है। 7 8 9 10 11 12 ग्यारह, पंद्रह, सोलह, तेईस और तीस अप्रैल, ठीक है जी। अब जो जो डेट बची हुई है उस डेट में जाके टेस्ट दे दो, एनरोल अभी कर लो, ठीक है। नीचे डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक दे रखे हैं मैंने, ठीक है। और नो डाउट टीचर्स तो बड़े खतरनाक हैं, ठीक है। बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं, जाओ लीगल की पढ़ाई करो और लॉ की पढ़ाई करो और CLAT क्रैक करो यार, तुम ही लोग हो इंडिया का फ्यूचर, तो बनो ऑफ इंडिया का फ्यूचर। बाद में सोचो मत, अब सोचने का समय गया, अब करने का समय स्टार्ट हो चुका है, ठीक है बालको। तो बस टीचर्स आपके सामने हैं, सारे बेहतरीन बेहतरीन बैच आपके सामने हैं, जाइए एनरोल कीजिए, कोड लगाइए one double zero R D one double zero, और मिलते हैं आप लोगों से इसी चैनल पे नेक्स्ट वीडियो में। मैं आपको इंग्लिश से कुछ बहुत ही बेहतरीन चीजें कराने वाला हूं। इस वीडियो के नीचे कमेंट कर देना जो आपको चाहिए हो, ठीक है जी, कि सर इस पे कराओ। तब तक के लिए अच्छे अच्छे काम करो, माँ बाप का प्रणाम करो, till and do whatever you want to do man, but don't trouble your माता पिता और भारत माता। जय हिंद, जय भारत। प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, अपने दोस्तों को बता दो कि भैया फाइनली CLAT की इंग्लिश की स्ट्रेटजी वीडियो आ चुकी है, देखी नहीं तो देख लो, ठीक है बालको। Bye bye, take care, bye.